So good evening friends, welcome to my channel Edward Wings. And जो CBT exam होने हैं 17 अगस्त से लेकर 24 अगस्त के बीच में, उसको लेकर आज JKSSB की एक मीटिंग हुई है और उस मीटिंग में काफ़ी कुछ जो है जानकारियाँ दी गई हैं। और इसमें जो बच्चों का इशू था, काफ़ी सारे बच्चे थे जिनकी इंटर डिविजनल जो है वो सेंटर बन गए हैं, यानी कश्मीर के जो डिवीज़न के बच्चे थे उनको जम्मू डिवीज़न में सेंटर अलॉट हो गए हैं और काफ़ी सारे जम्मू डिवीज़न के बच्चे हैं जिन्हें कश्मीर डिवीज़न में भी सेंटर अलॉट हो गए हैं, तो उनके लिए भी जो है इस मीटिंग में बात करी गई है। आइए देखते हैं क्या रही मीटिंग और इसमें क्या क्या बातें की गई और इंटर डिविजनल जो खासकर एडमिट कार्ड बच्चों को इशू हो गए हैं उसके ऊपर जो है JKSSB ने क्या कहा है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट जो है वो आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पर सब्जेक्ट जो है वो है कि एक रिव्यू मीटिंग करी गई है CBT जो एग्ज़ाम होने वाले हैं हेल्थ और मेडिकल डिपार्टमेंट के लिए, उसके लिए एक रिव्यू मीटिंग JKSSB ने आज करी है। यहाँ पर आप पहले पढ़ोगे तो पहली जो है उसमें यही कहा गया है कि CBT exam जो है वो होने हैं जो कि 17 से लेकर 24 जुलाई तक शेड्यूल किए गए हैं। एंड इसमें कुछ डिटेल्स दी गई है कि कितने फॉर्म लगे हैं और कितने बच्चों ने अप्लाई किया है, कितनी पोस्ट है। यहाँ पर तो कुल मिलाकर ये बताया गया कि जो CBT exam होने हैं 17 अगस्त से लेकर 24 अगस्त में लगभग 1212 पोस्टों के लिए जो है ये एग्ज़ाम होने हैं और इसमें लगभग 72,000 बच्चे जो हैं उन्होंने ऑनलाइन अप्लाई करके रखा है इन 1202 पोस्टों के लिए। और इसमें से 72,000 में से इन्होंने कहा है JKSSB ने कि इस बार 61,000 बच्चे ऐसे यूनिक बच्चे थे जिन्होंने पहले कभी फॉर्म नहीं भरा है और पहली बार जिन्होंने JKSSB के पोर्टल पर फॉर्म भरा है, और 11,000 बच्चे उनमें से थे जिन्होंने पहले भी यहाँ पर फॉर्म भर रखा है। ठीक है। और उसके बाद ये कहा गया कि 36 अलग अलग लोकेशन हैं कश्मीर डिवीज़न और जम्मू डिवीज़न के मिलाकर जहां पर एग्जामिनेशन सेंटर जो है JKSSB की तरफ से बनाए गए हैं। और JKSSB ने ये भी कहा है कि हर दिन जो है लगभग 3 शिफ्ट्स में एग्ज़ाम होगा और हर दिन जो उन 3 शिफ्टों में लगभग 8,000 से 9,000 बच्चे जो हैं हर दिन अपीयर होंगे। ठीक है, तो ये एक फैक्चुअल डेटा जो है वो दिया गया है एग्ज़ाम की तरफ से। उसके बाद बोर्ड में ये कहा गया है कि कुछ बच्चों को एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में भी प्रॉब्लम आ रही है, इसके ऊपर भी जो है वो बात हुई है। और दूसरा सबसे मेन है कि allotment of examination centre in respect of certain categories of post and the chairman directed the controller of examination to address the issue and provide and rectify the revised admit card to the concerned candidate। कि जिन बच्चों को एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में प्रॉब्लम आ रही है तो चेयरमैन ने कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन से ये कहा है कि जो भी एरर जो है इसको लेकर आ रहे हैं उन्हें रेक्टिफाई किया जाए और बच्चों को दोबारा से एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन दिया जाए जिनकी भी एडमिट कार्ड डाउनलोड होने में प्रॉब्लम आ रही है। ठीक है। और उसके बाद ये इंटर डिविजनल मूवमेंट जो है कैंडिडेट की, इसके ऊपर बिल्कुल बात हुई है और इसमें बोर्ड ने कहा है कि बोर्ड जो है इसको रिक्वेस्ट जो है बच्चों की कि जो इंटर डिविजनल माइग्रेशन हुई है इसको बदला जाए और बच्चों को अपनी डिवीज़न के अंदर ही सेंटर दिया जाए। इसके ऊपर बिल्कुल बोर्ड ने कहा है कि हम इसके ऊपर ध्यान दे रहे हैं और चेयरमैन ने कंट्रोलर को बिल्कुल डायरेक्शन दी है कि आप कोशिश कीजिए कि कम से कम जो है इंटर डिविजनल माइग्रेशन बच्चों की हो सके। और इसके लिए यही कहा गया है कि जो भी एरर है उनको रेक्टिफाई कीजिए। तो बच्चों से जिनकी भी इंटर डिविजनल माइग्रेशन की बात है तो उनसे मैं कहूँगा कि आप कुछ दिन बाद जो है अपना एडमिट कार्ड फिर से डाउनलोड कीजिएगा, क्योंकि JKSSB ने डायरेक्ट किया है अपने जो भी स्टाफ है कि इस चीज़ को रेक्टिफाई किया जाए, तो आपके जो है सेंटर जो है वो बिल्कुल चेंज होने के चांसेस रहेंगे। तो आप 13 या 14 तारीख तक भी अपने एडमिट कार्ड जो है वो उसे री डाउनलोड कीजिएगा, तो शायद से आपके सेंटर जो है उसमें आपको बदलाव देखने को मिले। और कश्मीर डिवीज़न को बच्चे जिनको जम्मू डिवीज़न मिला था उन्हें शायद से अपना डिवीज़न के अंदर ही सेंटर मिल जाए। एंड लाइकवाइज जम्मू डिवीज़न के बच्चे जिनको कश्मीर डिवीज़न में सेंटर मिला है उन्हें भी अपना सेंटर जो है जम्मू में मिल जाएगा। ठीक है, तो इन्होंने यही कहा है कि मिनिमम इंटर डिवीज़न जो है मूवमेंट जो है बच्चों की वो होनी चाहिए, यानी जितना कम से कम जो है वो बच्चों की एक डिवीज़न के बच्चों को दूसरे डिवीज़न में ना भेजा जाए तो ज़्यादा अच्छा। ठीक है, हालांकि ये भी कहा गया कि इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी की वजह से शायद से जो है कुछ बच्चों को ऐसी प्रॉब्लम में भी फेस करनी भी पड़े फाइनल दिन तक, तो उन्हें तो जाना ही पड़ेगा, लेकिन फिर भी इनकी कोशिश है JKSSB की कम से कम बच्चों को जो है वो इंटर डिवीज़न में माइग्रेट किया जाए। ठीक है, एंड उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में यही कहा गया है कि candidate who are scheduled to appear in forthcoming examination have been cautioned to desist from any indulging in unfair means। तो कोई भी जो बच्चा जो कि एग्जामिनेशन के लिए जा रहा है तो अनफेयर मीन्स में उसको जो है इन्वॉल्व नहीं होना है। एंड उसके बाद कोई कैलकुलेटर वगैरह ये दूसरी चीज़ जो है वो नहीं ले जानी है। एंड उसके बाद जो है नेक्स्ट स्टेप में कहा गया है कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो है जहाँ पर भी ये सेंटर जो है वो बने हैं वहाँ की डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से जो है JKSSB की बात हो गई है, पूरी सिक्योरिटी वगैरह कवर जो उनको देना है सेंटर्स पे उसके लिए भी जो है वो सारा एग्रीमेंट जो है सारी तैयारी हो चुकी है। एंड उसके अलावा किस किस ने मीटिंग अटेंड की उसका भी नाम जो है इस मीटिंग में बताया गया है। तो सबसे बड़ी बात जो थी वो थी जो इंटर डिविजनल माइग्रेशन थी बच्चों की। तो आपके लिए यही है कि JKSSB ने डायरेक्ट किया है बच्चों अपने स्टाफ को कि इस चीज़ को रेक्टिफाई किया जाए और बच्चों को अपने ही डिवीज़न के अंदर सेंटर जो है वो अलॉट किए जाएँ। तो आप कुछ दिन के बाद अपना एडमिट कार्ड जो है उसे री डाउनलोड कीजिएगा, शायद से आपको अपना सेंटर जो है वो चेंज मिलेगा। ठीक है, ये सिर्फ उनके लिए है जिनकी माइग्रेशन इंटर डिवीज़न हुई है, अदरवाइज़ बाकियों को जिनको डिवीज़न के अंदर ही सेंटर मिला है आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपका सेंटर जो है वो चेंज नहीं होगा। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही। बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ, देखते रहिए EDWARD WINGS।